नमस्कार आप देख रहे हैं हापुढ़ हल चलो और मैं हूँ आपके साथ ललेत श्रिभागीरती रामलीला कमेटी में कल यानि शुक्रवार के दिन मुख्याती थी मानने स्री सोना सिंग अध्यक्ष नगरपाली का परिशत गढ़ मुक्तेश्वर वे शैलेंद्र कुमार गर्ग उर्फ शीलु गर्ग वे लता केवट दुआरा विजय दश्मी को फीता काट कर मंचन का किया गया शुभारंग श्री राम चरित्र मानस के बारे में श्री राम भक्तों से कहा कि यहां राम लीला में अच्छाई को साथ लेकर जाते हुए वे बुराई को यहीं छोडते हुए और परदा डालते हुए श्री राम की तरह अपने पूरवजों की बात को मानकर श्री राम की तरह वनवास को लोगों को समझाते हुए मानने स्री सोना सिंग अध्यक्ष गढ़मुक्तेश्वर ने बड़े ही विशाल तरीके से रामलिला का मंचन करते हुए सभी व्यक्यों और महिलाओं से कहा कि नगरपाली का परिशद के लिए जो भी समस्या हो उसका पूर्ण रूप से निस्तारन कि जाएगा श्री भागिरती रामलिला कमेटी में मानने स्री सोना सिंग अध्यक्ष नगरपाली का परिशद गढ़मुक्तेश्वर भगवान राम की लीला में 21,000 रुपे की दान दक्षणा भी दी इसी के साथ श्रीमान शैलेंद्र कुमार और शेलू गरग ने भगवान श् अध्यक्ष नगरपाली का परिशद गढ़मुक्तेश्वर वे शेलेंद्र कुमार गरग उर्फ शीलू गरग वे लता केवट को रामलिला का मनोनित पटका पहना कर स्वागत किया गया और श्री भागिरती रामलिला कमेटी की तरफ से मुख्य अतीती को पिर्ति मूर्थी देकर सम्मानित किया गया और विजय दश्मी के दिन दशहरे की पावन अवसर पर रावन दहन किया गया शाशन प्रचाशन श्रीमान ऐसे चो वे चोकी पिरभारी अमित सिंग द्वारा पुलिस कर्मियों की ड्यूटी तैनात की गई जिसनों पस्थित स्री भागिरती राम लिला कमेटी के पदाधिकारी अध्यक्ष विन्यमिश्रा वे महसचिव अखिल शर्मा कोशाध्यक्ष कुलदीप गोयल मंच पिरभारी कपिलनागर वे पूर महमंत्री देविदास कश्यप सभासद महेश बंसल उर्फ टीटू सभास पर चोधरी तनुज कश्यप अंकित पोरवाल आधी कारिकरता मोजूद रहे इस खबर में फिलहाल इतना ही हापुडो रासपास की तमाम छोटी बड़ी खबरों के लिए आप जुड़े रहे हमारे साथ हम है हापुड शहर का नंबर वन न्यूज चैनल हापुड हल चल नम हमारा पता है इको बैंक के पीछे फ्री गंज रोड हापुड में आप तमाम जेनरल कंपटीशन की छात्र छात्राओं के लिए सुन है राव सर तो याद रहे मैत का नया बैच 28 सितंबर से चक्रवर्ती मैथमेटिक्स में सुरू किया जा रहा है और इस बैच के लिए हुग एक सांदर जानदर धमाकेदार अफर